मुवी स्टार्ड होती है और हम देखते कि मसीमो और नाचो के फादर में मिटिंग हो रही थी उल्गा को हम बहुत ही सैड देखते हैं और इसी वज़े से अपने वेडिंग को उसने कैंसल कर दिया था नाचो के फादर मसीमों से कही थी है कि हमारी लड़ाई बहुत सारी जनरेशन से जलती आ रही है अगर हम फिर से लड़ेंगे तो किसी का भी भला हो नहीं पाएगा जो भी हुआ उसे हम एक सिर्फ एक्सिड़न मानेंगे मसीमों कहिता है कि तुम लोग मेरी टेरिटरियों में फिर से नहीं आओगे अगर आए तो वार छेड़ जाएगे उन्हीं जाने के लिए उसने सिर्फ एक घंडा दिया इसके बाद मसीमों को हमें एक ग्रेव के पास देखते है उसके ट्वीन ब्रेदर की ग्रेव थी लास्ट मूवी के एंड में जो शूट आउट हुआ था उसमें उसके ब्रेदर की टेथ हो गई थी इसके बाद मसीमों जब घर पर आता है तो वहाँ पर उसके बास लॉरा थी इसका मतलब है उसकी जान बच गई थी उसने उसे बहुत मिस किया था और इसके बाद दोनों इंटिमेट होने लग गए मसीमों कहता है कि अब भी तुम पूरी तरीके से रिकोवर नहीं हुई हो हम यह सब नहीं कर सकते है डॉक्टर ने उन्हें मना किया था लॉरा कहती कि मुझे डॉक्टर के कहने से कुछ भी फरक नहीं पड़ता मसीमों उसे रोक लेता है इसके बाद वो बेड़ से उटकर उलगा के पास आके उसे चलता फिरता देख उसे बहुत ही अच्छा लगता है लॉक्टर ने कहा कि तुम्हें जारा रेस्ट करना चाहिए लॉरा कहती कि रेस्ट करकर मैं बहुत ज़ादा बोर हो गई हूँ वो अपने लिए वाइन ओर्डर करती है लॉरा कहती कि मुझे लाइफ में एक सेकंड चांस मिला है और इसे में गवाना नहीं चाहती लॉरा के एकसिडन्ट की वज़े से उल्गा ने अपने मैरेज को कैंसल कर दिया था इस वाद को सेलिवरेट करते है नेसीन में मसीमो एक मीटिंग में था लॉरा उसके सामने से उसे हाथ लगा कर जाती है वो फिर उसके पास आ गया और वो दोनों इंटिमेंट हो गए लॉरा जब अपने रूम में वापस आई तो लॉरा समझ गई कि मसीमो और लॉरा के बीच में क्या हुआ है वो इसके लिए हैपी थी इसके बाद वो दोनों बाहर जाते है अच्छे से लंच करते हैं और बहुत एंच्जाई कर रहे थे अच्छन से लॉरा को कॉल आ जाता है ये कॉल नाचो का था लॉरा के सामने वो पिक अप नहीं करती और वहाँ से दूर चली जाती है लॉरा ने वसे बूचा कि तुम मुझे कॉल क्यों कर रहे हो मसीमों से बहुत ही डिफरेंट था वो मेरा एक बेस फ्रेंड बन गया था लॉरा उसे बुच्छ थी कि क्या तुम उसके जाथ इंटिमेट हुई थी पर लॉरा इसे मना कर दिया मेरे लास्ट मूवी के एक्स्प्लिनेशन में मैंने कहा था क्यों दुने इंटिमेट हुए थै पर एक्च्छल में वो सिर्फ लॉरा का सपना था लॉरा ने कहा कि तुम उससे प्यार करने लग गई हो लॉरा कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है इसके बाद वो डांस करने के लिए क्लब में जाते है वहाँ पर ओलका का फियान से डॉमनी को आ जाता है वो दोनों फिर वही पर किस करने लग गए लॉरा नीचा आती है तो पार्टी में मसीमो भी आया हुआ था उसे एक प्राइवेट डांस दिखाने के लिए लेकर जाता है उस लड़की ने उनके सामने डांस किया पर लॉरा को यह अच्छा नहीं लगा उसे जाने के लिए कहती है इसके बाद वही पर ओदोनों इंटिमेट हो जाते है रात में लॉरा उटी तो बेड़ पर ओखेली थी तो मसीमो को ढूडने लग दिया मसीमो उसे बुछता है कि तुम सोई क्यों नहीं लॉरा कहती है कि तुम्हारे बिना मुझे नीन नहीं आती उसे बुछता है कि उस आइलन्ड पर हुआ क्या था लॉरा ने गहा कि तुम ट्रंक हो हमें इसके बारे में बात में बात करनी चाहिए मसीमों इस बात से गुस्सा हो जाता है लारा ने गहा कि मुझे लगा था कि तुम मुझे बढ़ चीट कर रहे हो इसी वज़े से उसके साथ में गई थी मसीमों ने गहा कि वो तुमारी मिसटेंड escapes थी लारा कहती ही कि तुम अगर तुमारे बेबी लॉस्ट कर दिया तो बहुत बड़ी प्रॉलम हो जाती तुम अपने दुश्मनों के साथ वार स्टार्ट कर देते मसीमो कहता है कि तुम्हें मुझसे हाइड नहीं करना चाहिए था लॉरा ने कहा कि तुम्हारी दुश्मनी की वज़े से सब हुआ था मसीमो गुस्ता टार कि लॉरा उसके साथ जूट गया रही है और गुस्सा अब आकर वहां से चला गया इसके बाद उन दुनों में दुरिया हो गए वो दोने एक दूसरे के पास नहीं सोते एक दूसरे को मिस तो कर रहे थे पर फिर भी एक दूसरे के पास नहीं आते लॉरा मसीमो से बात करने के लिए आई थी पर मसीमो को अपने बिजनेस का कॉल आ जाता है उसके इंपलॉई ने कुछ अच्छा काम नहीं किया था और उस प लॉरा डिसाइड करती है कि अपने काम पर फोकस करेगी अपनी वो कमपनी में आई वहाँ पर डिजाइन्स देखती है और अपने केटलोग को अपरू करती है अलग-अलग डिजाइन्स पर काम करकर उन्होंने अपने प्रोड़क लाइन लांच किये मसीमो ने भी खुद को ब उन में जादा इंट्रेस्ट नहीं दिखा था और वहाँ से और चला गया एक दिन लॉरा के ओफिस में ओलग आई वो बहुत एक्साइड़ेट थी क्योंकि उनका ब्रैंड फैशन विक के लिए पूर्टूगाल जाने वाला था उनके लिए बहुत अच्छी अच्छी अच् लगता कि हम हमारे रिलेशन्शिप को सुधार पाएंगे पूर्दुगाल बोचने के बाद उल्गा एंजॉय कर रही थी लॉरा को कई पर भी जाने का मन नहीं था पर फिर भी उसे खीज कर वो लेकर जाती है बीच पर जाकर वो कुछ सरफरस को देखते है उल्गा सब लॉरा ने उसे बताया कि जब वो नाचो के साथ तो किस तरीके से उसने उसे सर्फिंग सिखाई थी बीच पर सर्फिंग के विनर की अनौसमेंट होती है और उसमें नाचो का नाम आया यह नाम सुनकर लॉरा डिस्टर हो गई वह जाबर बैटे थे वह वही पर आ रहा था वॉलका को है भी यहीं है लॉरा ने उसे देखा तो इंव्यों नाचो कि सिस्टर ही थी लॉरा विलगा से कहे थी कि मुझे यहा से जाना है जल्Дी से यहा से निकाल लौक ने नचो को डूझ सबसाफाग रहाव candies दया et vid by पर पहुत अस्ट है वो फिर पार्टी करने के लि कर जाता है पार्टी की मॉडल्स को मिलते मिलते लौरा नाचो की सिस्टर को भी मिलती है उल्गा कुछ उल्टा सिदा कदम ना उटा है इसलिए लौरा नहीं अपने बॉड़ीगार्ट को कहा था कि अगर वो किसी के साथ फ्लेट करती है तो उसके रूम तक को छोड़ कर आए उल्गा बॉड़ीगार्ट को बहुत मारती है और वहां से भागने की कोशिश करती है नाचो की सिस्टर लौरा से कहती है कि मेरा ब्रदर बुरा नहीं है वो सिर्फ अपने फादर के लिए बहुत लौयल है उसने जो तुमारे साथ किया वो बहुत ही बुरा था जब मुझे लौरा और नाचो एक जगा पर आते है लौरा उसे कहती है कि तुमने मेरे साथ इसा किया कैसे जब तुम मेरे लाइफ में नहीं थे तब सब कुछ बहुत परफेक्ट था इसके बाद तो दोनों एक दूसरे को किस कर लेते है वो उसे उसके होडल डॉप करने वाला था पर घर पर लेकर आता है लौरा ने कहा कि यहाँ पर मेरा रूम नहीं है मसिमो कहता है कि मैंने मिस्टेक कर दी पर इस मिस्टेक को हम सुदार सकते है वो दोनों फिर घर में आये घर के बास बीच था और वहाँ पर वो पेटे हुए थे नाचो कहता है कि तुम मुझसे भाग सकत पर तुम क्या feel करती हो इस बात से नहीं बाग सकती लोरा ने कहा कि तुम्हें कैसे पता कि मुझे क्या feel हो रहा है नाचो कहता है कि तुम्हारी body से मुझे सब कुछ पता चल जाता है लारा उसका करीब आ रही थी और कहती है कि मुझे अपने क्या करोगे भी मेरी फिलिंग्स चेंज नहीं होगी इसके बाद लॉरा उसके करीब आके और वो दोने इंटिमेट हो जाता है वो दोने एक दुसरे के साथ बहुत ही अच्छे से टाइम स्पेंड करते हैं लॉरा कहती कि मसीमो गुस्से में होगा क्योंकि मुझे ट्रैक नहीं कर पाया नाच्उ ने गाः कि तुम्हें उसके पास वापस जाने की कोई जरुवत नहीं है लॉरा ने गःता कि ये तो बहुत EASY रहता पर उसके वापस जाना पड़ेगा नाच्व कहता कि मैं उसकी तरह नहीं हूँ किसी भी जीस को लेकर यह करोंगा तुम्हारे वाध हमेशा चॉइस रहेगी इसी वजय से मैंने मसीमो को बचाय था लॉरा को यह बात पता नहीं थी नाचो कहता है कि इसके घर्परन उसे मारने वाली थी पर मैंने उसे शूट कर दिया और मसीमो बच गया लॉरा कहते ही कि अगर हुमर जाता तो तुम्हारे लिए सब कुछ तो एकदम सही हो जाता नाचो ने कहा कि तुम उससे बहुत प्यार करती हो और इस तरीके से अगर उसकी जान चली जाती है तो तुम बहुत ही जादा सैड हो जाती है मैं तुमें sad नहीं देख सकता मैं चाहता था कि तुम मेरे साथ रहना choose करो लारा फिर मसीमो के पास आ जाती है मसीमो ये मसीमो से पूछता है कल रात तुम ठीका मसीमो गुस्टा ओगया और उसे liar बुलाता है लारा ने कहा कि तुम मुझे तंग कर रहे हो, मैं कभी भी तुम्हें डिवास के लिए पूछ सकती हो, मसीमो के एद्धा है कि ये कहना है, लॉरा ने कहा कि जब मुझे गोली लगी, तुम एक डार्क प्लेस पर चले गए थे, उसमें मुझे भी तुमने अलाउड नहीं किया था, तुम्हें लेकर में क्या फिल करती हो, ये जानने के लिए मुझे ज़रा स्पेश चाहिए, उसने मसीमो को सिसीली जाने के लिए कहा था, अगली सुबह लॉरा को लेटर लिखकर वहाँ से चला जाता है, उस लेटर में लिखा था, कि मैं तुम्हें प्लेन छोड़ कर जा रहा हो, तु अभी भी नाचो से मिली थे, और इस वज़े से अपनी पूरी लाइफ को बरबात कैसे कर सकती हो, लॉरा गेती की इस ट्रिप पर तुम हर एक लड़के के पास जा रही थी, तुम्हें लेक्चर नहीं दे सकती, उलगा उसे समझने की कोशिश करती है, और उसे सपोर्ट दे इसके बाद नेक सीन में लॉरा अपने पैरेंट्स के पास आ गए, वो बाइक पर आई थी और इदे को इसके पैरेंट्स ज़रा वरीड हो गए, उसकी मदर को लगता था कि अगर आदमी के लाइफ में कुछ प्रॉलम चल रहो, तब यो मोटर साइकल बाइ करता है, लॉरा क अगर तुमारी शादी नहीं हुई होती है, तुम किसे चूस करती है, लॉरा इसे अंसर नहीं कर पाती है, लॉरा के फादर जब कुछ लेने के लिए गए, तो उसकी मदर कहती है, कि हमें हमारी खुशियों की रिस्पॉनसिविलिटी खुद लेनी चाहिए, अगर हम हमारी ह पर जा रही थी, तो उसके फादर भी उसके पास आए, लॉरा को अपना बच्पन यहाद आता है, उसके फादर के साथ टाइन स्पेंट करना यह हमेज़ों से बहुत अच्छा लगता था, जब वो फादर के साथ डिनर कर रही थी, तो उसे उल्गा का कॉल आता है, वो डरी हुई थी, और कहती कि मैंने मसीमो की कन्वरसेशन सुनी, उसे नाचो के बारे में पता चल चुका है, और शायद वो उसे मारने के लिए जा रहा है, उल्गा कहती कि तुम्हें यहाँ पर आना चाहिए, और लॉरा को भी यही लग रहा था, लॉरा सिसिली वापस आकर एरप को पता चलता है, तो मेरे फादर की जान भी खत्रे में आ सकती है, पर मैंने सब रिस्क लिया, ताकि मैं तुम्हें देखना चाहता था, नाचो कहता है कि मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ, जब मैं तुमसे मिला, तो डारेकली मैं तुमसे प्यार नहीं करने लग गया थ पहले तुम मेरी best friend बने प्रेंट बनने की बात प्यार कैसे होता है यह मुझे पता चला तुम्हारी हर एक चीज मुझे अच्छी लगने लगे तुम्हारा stubbornness और जब तुम सोई हुई होती हो तुम्हारा बीना किसी reason के smile करना तुम्हारे हर एक चीज को मैं चाहता हो तुम ज जो चाहिए वो सब कुछ में तुम्हें देने के लिए रेडियो यह सब कहने के लिए लौरा उसे thank you कहती है इसके बाद तुम मसीमो के पास उसे drop कर देता है लौरा को pick up करने के लिए Olga आई थी तो लौरा नाचो को Olga से मिलाती है Olga पहले ही डरी हुई थी और उसे देखकर औ किया और तुम तकलीफ में थे फिर भी मेरे बाद आकर कुछ भी बोल नहीं पाई इस चीज ने मुझे बहुत ज्यादा हर्ट किया लौरा कहती कि तुम्हें मेरे और नाचो के बारे में बहुत टाइम से पता था तो तुमने कुछ किया क्यों नहीं मसीमो कहता है कि जब मैं लौरा से पूछता है क्या तुम मेरे पास वापर्स लोट कर रही हो यही पर मुवी एंड हो जाती है और लौरा का अंसर में पता नहीं चलता अब शायद यह सब चीज़े हमें नेक्स पार्ट में पता चलेगी अगर आपको एक्स्पेशन चलगा तो प्लीज से लाइक और कालर किया